हेलो गाइस, स्वागत है हमारे चैनल Bsc education lectures में। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं BSc second year maths third paper, unit fourth है अपनी चारपिट विधि से क्वेश्चन सॉल्व करना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके पहले हम आप लोग के लिए बीएससी सेकेंड ईयर की प्लेलिस्ट पर जाइए, उसमें हमने आप लोग के लिए चारपिट विधि से कैसे क्वेश्चन सॉल्व करने उसकी मेथड हमने आप लोग के लिए बताई हुई है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिएगा। एंड, uh, वीडियो के, uh, एंड तक बने रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो please like share and comment जरूर करिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन को सबसे अपना फर्स्ट स्टेप रहता है, सबसे पहले तो क्वेश्चन पढ़िए। चारपी विधि से हल करो, P X is equal to P X plus Q Y is equal to P Q, इसको अपन को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले जो अपन को समीकरण दिया हुआ है वो लिख लेते हैं, P X plus Q Y is equal to P Q, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट स्टेप अपना रहता है चारपिट विधि में कि पहला मतलब सबसे पहले अपन को F is equal to P X Y Z के रूप में अपन को जो इक्वेशन दी हुई होती है वो लिखना पड़ता है, ठीक है। तो एफ इज इक्वल टू हो जाएगा अपना P X plus Q Y minus P Q. P Q का पक्षांतर कर देते हैं क्योंकि इज इक्वल टू जीरो बराबर लेना पड़ता है ना, तो अपन ने ये अपन ने पी क्यू का पक्षांतर कर दिया, ठीक है। अब देखो सेकंड स्टेप में इसका सहायक समीकरण जो होता है वो लिख लेते हैं। सहायक समीकरण होता है इसका, ये याद करना पड़ेगा। सहायक समीकरण होता है अपन का dp upon is equal to D Q upon is equal to D Z upon is equal to होता है अपन का D X upon is equal to D Y upon. अब इनके अपॉन में अपन को लिखना पड़ता है ये सहायक समीकरण। पहले अपन को पी क्यू जेड लेना, फिर लास्ट में अपन को एक्स वाई लेना है। अब इनके अपॉन में जो लिखना पड़ता है वो देखो, D F upon D X plus P D F upon D Z. तो डी क्यू के अपॉन में D F upon D Y plus Q D F upon D Z, और डी जेड के अपॉन में लिखना पड़ता है अपन को minus P D F upon D P होता है minus Q D F upon D Q, ये अपन को डी जेड के अपॉन में लिखना पड़ता है। और डी एक्स के अपॉन में लिखते हैं अपन minus D F upon D P, D Y के अपॉन में लिखते हैं अपन minus D F upon D Q. अब देखो थर्ड स्टेप में अपन को इनकी वैल्यू पता होनी चाहिए, D F upon D X की, D F upon D Y की, D F upon D Z की। तो थर्ड स्टेप यहाँ पे अपन सबसे पहले D F upon D X निकालेंगे, ठीक है। एफ की वैल्यू एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो क्या आएगा अपना, एक्स के सापेक्ष अपना पी आ जाएगा। इसी प्रकार D F upon D Y निकाल लेंगे, वाई के सापेक्ष करेंगे तो अपना क्यू आ जाएगा। इसी प्रकार अपन जेड के सापेक्ष कर लेंगे D F upon D Z, तो जेड के सापेक्ष जीरो क्योंकि जेड वाला पद तो है ही नहीं इसमें अपन के, ठीक है, इसी प्रकार अपन D F upon D P की भी चाहिए वैल्यू और D F upon D Q की भी चाहिए। पी के सापेक्ष करेंगे तो अपना क्या आएगा, अपना पी के सापेक्ष कर रहे हैं, ठीक है, तो पी के सापेक्ष करेंगे तो अपना एक्स तो आएगा ही आएगा और माइनस यहाँ पे अपना ये क्यू आ जाएगा। इसी प्रकार क्यू के सापेक्ष करते हैं D F upon D Q निकाल लेते हैं। ये वैल्यू अपन इसमें रखने के लिए बना रहे हैं, सहायक समीकरण में रखने के लिए। तो क्यू के सापेक्ष करेंगे तो अपना क्या आएगा, वाई, वाई माइनस पी हो जाएगा। ठीक है, ये सभी वैल्यू आ गई, तो अपन इसके लिए दे देते हैं इक्वेशन फर्स्ट और इसके लिए दे देते हैं अपन इक्वेशन सेकेंड। तो एक के समीकरण दो में सभी की वैल्यू रखते हैं, समीकरण दो में मान रखने पर समीकरण दो से D F upon D X की value, D F upon D Z की सभी की वैल्यू रख देते हैं। तो D P upon D F upon D X, D F upon D X की वैल्यू क्या अपनी P plus P into D F upon D Z की वैल्यू अपनी zero is equal to D Q के अपॉन में, डी क्यू के अपॉन में क्या था, पहले अपन को D F upon D Y की वैल्यू रखनी, तो D F upon D Y की वैल्यू क्या अपनी क्यू प्लस लगा प्लस क्यू इंटू में है, फिर D F upon D Z की वैल्यू क्या अपनी जीरो है, तो D F upon D Z की वैल्यू अपनी जीरो ही है, is equal to हो जाएगा अपना डी जेड के अपॉन में लिखना है, तो डी जेड पहले माइनस पी रखना है, फिर D F upon D P की value, D F upon D P की वैल्यू क्या है अपनी एक्स माइनस क्यू है, माइनस क्यू, फिर D F upon D Q की वैल्यू, तो ये अपनी D F upon D Q की वैल्यू वाई माइनस पी है, is equal to लेना है अपन को डी एक्स अपॉन में सभी की वैल्यू रख देते हो, डी एक्स के अपॉन में minus D F upon D P की वैल्यू, तो ये वाली माइनस लगा के x minus Q D F upon D P की वैल्यू रख दी, is equal to अपना हो जाएगा D Y upon minus D F upon D Q की वैल्यू, ये है अपन की माइनस लगा के बाई माइनस पी हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आगे सॉल्व करते हैं, तो डी पी अपॉन क्या बचेगा यहाँ पे पी, ये तो अपना जीरो हो जाएगा, equal to D Q upon क्या बचेगा क्यू, क्योंकि ये भी अपना जीरो हो जाएगा, क्यू इंटू जीरो जीरो आ जाएगा, और यहाँ पे डी जेड अपॉन इसका भी अंदर मल्टीप्लाई, तो minus P x minus minus का प्लस पी का क्यू में होगा पी क्यू, इसी प्रकार क्यू का अंदर तो क्यू वाई हो जाएगा माइनस माइनस का plus P Q is equal to हो जाएगा अपना minus is equal to D X upon minus का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस एक्स माइनस माइनस का प्लस। ठीक है, देखो सबसे पहले तो अपन ने P X, P X F of P X by Z के रूप में सवाल लिख लिया, उसके बाद सहायक समीकरण लिखा, फिर सहायक समीकरण के बाद उसमें जिस जिसकी आवश्यकता थी अपन ने वो वैल्यू निकाल ली, फिर उसके बाद वैल्यू पुट कर दी, तो D Y upon minus Y minus minus का प्लस पी हो जाएगा।
ठीक है, अपना ये हो गया था। अब देखो आ, तो इसके लिए अपन एक और स्टेप बढ़ा सकते हैं, D P upon P is equal to D Q upon Q, ठीक है, और यहाँ पे बचेगा D Z upon P X Q Y, तो इसको साथ में ले लेते हैं minus P X minus Q Y, P Q P Q क्या हो जाएगा अपना टू पी क्यू हो जाएगा is equal to D X upon minus X plus Q is equal to D Y upon minus Y plus P हो जाएगा। अब अपन का अगला स्टेप होता है प्रथम दो जो सहायक समीकरण का अपन की जो वैल्यू आई है अपन की ये, इसके प्रथम दो अनुपात लेते हैं, यानी प्रथम दो अनुपात लेने पर स्टेप बाय स्टेप करते जाइए आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये होती है चारपिट विधि, इंपॉर्टेंट है। तो ले लेते कौन कौन से, D P upon P is equal to D Q upon Q हो जाएगा। ठीक है, दोनों का इंटीग्रेशन ले लेते हैं समाकलन करने पर, फिर जब इनके पी क्यू के मान आ जाएंगे तो इंटीग्रेशन लेते हैं तो क्या हो जाएगा अपना D P upon P is equal to integration D Q upon Q. यहाँ पे देखो वन अपॉन पी हो गया, वन अपॉन पी क्या होता है अपना लॉग पी होता है इंटीग्रेशन, ठीक है, लॉग पी, यहाँ पे अपना क्या हो जाएगा लॉग क्यू हो जाएगा प्लस ए हो जाएगा। यहाँ पे अपन इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लिख सकते हैं, चूंकि होता है अपन का one upon x D x is equal to होता है अपन का लॉग एक्स, यही वाला यहाँ पे अपन ने फॉर्मूला लगा दिया। अब देखो एक अपन एक अचर नहीं ले लेते तो यहाँ पे अपन लॉग ए बोल सकते हैं इसको, लॉग ए अपन ने एक ये ले लिया। ठीक है, अब देखो log P, log M plus log N क्या होता है अपन का लॉग एम इंटू एन यानी क्यू इंटू ए लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हो आप लोग, चूंकि log M plus log N is equal to होता है अपन का लॉग एम इंटू एन। ठीक है, तो अपन ने ये साथ में लिख दिया। अब देखो दोनों से लॉग कैंसिल कर सकते हैं, यानी कि पी is equal to अपन क्यू ए लिख सकते हैं। अब जो ये वैल्यू आई अपन ने जो इक्वेशन फर्स्ट दी थी उसमें ये अपन फॉर्मूला रख देते हैं, यानी पी की वैल्यू रख देते हैं। तो समीकरण एक से जो अपन की इक्वेशन दी हुई थी, क्या दी हुई थी, P X plus Q Y is equal to P Q, ये दिया था अपन को इक्वेशन। तो ठीक है, इसमें पी is equal to upon Q A रख देते हैं, तो Q A X plus Q Y is equal to अपना क्या हो जाएगा पी क्यू हो जाएगा। अब देखो पी की वैल्यू तो आ गई, अब अपन को क्यू की वैल्यू भी निकालनी है, फिर अपन अभीष्ट हल लिखेंगे इसका। देखो स्टेप बाय स्टेप करते जाना। सबसे पहले तो अपन को आ, समीकरण को f of z x by P Q के रूप में लिखना है, फिर उसके बाद सहायक समीकरण, और जिसमें सहायक समीकरण की जिस जिसकी वैल्यू अपन को निकालनी है उसकी वैल्यू निकालकर सहायक समीकरण में रखते हैं। फिर उसके बाद सहायक समीकरण के प्रथम दो अनुपात लेते हैं और वहां से पी व क्यू के मान निकालते हैं। तो पी का पी की वैल्यू निकाल आई, क्यू की वैल्यू निकाल रहे हैं अब अपन। दोनों से क्यू कॉमन आ रहा है, क्यू बाहर निकाले तो क्या बचेगा अपना A X plus Y is equal to P Q.
और यहाँ पे अपन को पी की वैल्यू यहाँ पे भी तो क्यू ए रखनी थी, तो क्यू इंटू ए हो जाएगा इंटू क्यू, और अपना ये Q A X plus Y चल रहा है, तो अपना क्या हो जाएगा यहाँ पे क्यू स्क्वायर ए हो जाएगा, Q A X plus Y, दोनों से एक क्यू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा अपना A X plus Y is equal to Q into A बचेगा। तो ए को इस साइड ले आते हैं, तो क्यू इज इक्वल टू हो जाएगा अपना A X plus Y upon A, ठीक है। अतः अपन अभीष्ट हल निकालते हैं। अतः अभीष्ट हल क्या होता है अपन का, अभीष्ट हल, पी व क्यू की वैल्यू अब अभीष्ट हल में रखते हैं। D Z is equal to P D X plus Q D Y, P Y Q की वैल्यू रख देते। पी की वैल्यू अपनी क्या थी, क्यू इंटू ए, और अपना ये डी एक्स हो जाएगा प्लस क्यू की वैल्यू अपनी क्या आ गई, A X plus Y upon A, और अपना ये, ठीक है, तो क्यू की value X plus Y into अपना ये डी वाई हो गया। अब सभी का इंटीग्रेशन ले लेते, पहले तो यहाँ पे पी की वैल्यू अपन ने रख दी थी, पी की वैल्यू, फिर पी की वैल्यू क्यू क्यू ए थी। अब देखो क्यू की वैल्यू भी अपन ने निकाल ली, यहाँ पे क्यू की वैल्यू वापस कर देते, A X plus Y upon A into A D X, और अपना D A X plus Y upon A D Y हो गया। यहाँ ए से ए कैंसिल, क्या बचा अपना A X plus Y D X plus A X plus Y upon A और अपना ये डी वाई, और अपना ये साथ में डी जेड चल रहा है। अपन को अभीष्ट हल के लिए जेड की वैल्यू निकालनी पड़ती है, इसलिए अपन इंटीग्रेशन ले लेते हैं, यानी समाकलन लेने पर, समाकलन लेने पर, ठीक है, ले लेते हैं। ये थोड़ा एक मिस्टेक हो गया है यहाँ पे देखो, तो D Z is equal to हो जाएगा अपना A X plus Y D X plus, यहाँ पे भी integration A X plus Y upon A into D Y हो जाएगा, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन करते हैं तो डी जेड का तो अपन का जेड आ जाएगा is equal to, इसका करेंगे तो A X square Y two हो जाएगा, फिर वाई का करेंगे तो वाई एक्स हो जाएगा, प्लस वन अपॉन ए को बाहर ले लेते हैं, इसका इंटीग्रेशन करेंगे ए एक्स प्लस वाई का तो आ जाएगा A X square Y two और प्लस वाई एक्स, ठीक है, इतना क्लियर है। सॉरी इसमें वाई के सापेक्ष करना है तो अपना ये अपना ऐसा नहीं आएगा, वन अपॉन ए होगा और यहाँ पे आएगा A X Y plus Y square Y two हो जाएगा, और अपना ये बाहर ब्रैकेट के बाहर, चलो अंदर मल्टीप्लाई कर, कर देते हैं तो A X square Y two plus X Y, one upon A को अंदर ले जाते हैं तो वन अपॉन ए को जब इसमें मल्टीप्लाई होगा तो ए से ए तो कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा अपना X Y plus Y square upon two A हो जाएगा। तो देखो दोनों एक काम कर देते हैं, इनको मल्टीप्लाई दो एलसीएम ले लेते हैं सबका, ठीक है। एलसीएम लेंगे तो अपना क्या आएगा, यहाँ से A X square plus two A X plus two A X, और यहाँ पे हो जाएगा अपना बाई स्क्वायर अपॉन, और यहाँ पे टू हो जाएगा कहते हो, ठीक है, यहाँ पे अपन ए एक्स ए एक्स जोड़ देते हैं, ए एक्स और वाई टू, और यहाँ पे टू ए एक्स हो जाएगा और अपना ये y square upon two a आएगा। ठीक है, ये हो जाएगा अपना आंसर। इस प्रकार अपन को क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। Thank you. और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग चारपीट विधि से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो आप लोग ये मेथड याद रखिएगा। ठीक है, जो हमने आप लोग के लिए लिखवा दी है। प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग जरूर वीडियो देख लीजिएगा। Thank you.